नमस्ते दोस्तों, टाटा मोटर्स मीडियम और हेवी कमर्शियल टीम की तरफ से आपका स्वागत है इस क्विक लर्निंग मॉड्यूल में। इस मॉड्यूल में हम बी एस सिक्स गाड़ियों में दिए गए हिल स्टार्ट असिस्ट यानी एच एस ए फीचर के बेनिफिट को समझेंगे और ये काम कैसे करता है ये जानेंगे। दोस्तों, गाड़ियों को बहुत बार ढलान पे रुक रुक के चढ़ना होता है, जैसे फ्लाईओवर पर चढ़ते हुए बम्पर टू बम्पर ट्रैफिक में चलना या घाट चढ़ते हुए ट्रैफिक में चलना या लोडिंग या अनलोडिंग वाले जगह पे दूसरी गाड़ियों के पीछे चलना। टिपर्स को अगर ढलान और लोड के हिसाब से ना चलाया जाए तो वो ढलान पर रुक जाते हैं और ड्राइवर को इन्हें पीछे लेकर फिर चढ़ाना पड़ता है। ढलान पर गाड़ी चलाते हुए अगर गाड़ी बीच में रुक जाती है तो ऐसे समय पर ड्राइवर को ब्रेक तथा एक्सेलरेटर का सही संतुलन बना के गाड़ी को चलाना होता है। ड्राइवर के ब्रेक छोड़ने पर गाड़ी पीछे जा सकती है, इससे दुर्घटना हो सकती है। लोड से भरा टिपर जब ढलान से ऊपर जाते हुए रुक जाता है, तब लोड के कारण जैसे ही ड्राइवर ब्रेक को छोड़ एक्सेलरेटर पेडल पे पैर रखने की कोशिश करता है, टिपर पीछे की तरफ जाता है। धूल या कीचड़ भरे रास्ते पर पीछे जाते टिपर को कंट्रोल करना और मुश्किल होता है और इससे एक्सीडेंट का खतरा बढ़ता है। कई बार लोडर की मदद से टिपर को चढ़ाना पड़ता है, जिससे लोडर का समय बर्बाद होता है। इसलिए कस्टमर्स ऐसे एप्लीकेशन के लिए सिर्फ स्किल्ड और एक्सपीरियंस ड्राइवर को ही गाड़ियां चलाने देते हैं। हिल स्टार्ट असिस्ट यानी एच एस ए ब्रेक छोड़ने पर भी गाड़ी को जगह पर रोके रखता है, ताकि उतने समय में ड्राइवर एक्सेलरेटर पेडल दबा सके। ये कैसे होता है अब समझते हैं। ड्राइवर ट्रिप की शुरुआत में डैशबोर्ड पे लगे एच एस ए स्विच को दबाता है, जिससे एच एस ए एक्टिवेट हो जाता है। चढ़ाई पर जब गाड़ी को रोकना होता है तब ड्राइवर ब्रेक पेडल दबाता है। अब H S A controller brake line में स्थित मॉड्यूलेटर वॉल्व को बंद कर देता है, जिससे ब्रेक पेडल छोड़ने पर भी तीन चार सेकंड के लिए ब्रेक एक्चुएटर एंगेज रहता है। इससे गाड़ी वही खड़ी रहती है। ड्राइवर को इतना समय काफ़ी होता है एक्सेलरेटर पेडल को दबा के गाड़ी को आगे बढ़ाने के लिए।
ध्यान रहे कि एचएसए स्विच को एक्टिवेट करने के समय एबीएस स्विच भी एक्टिवेटेड होना चाहिए। एचएसए फीचर्स के काफ़ी सारे बेनिफिट्स हैं। सबसे महत्वपूर्ण बेनिफिट ये है कि अब गाड़ी चलाना ज़्यादा सुरक्षित है और गाड़ियाँ ढलान पर पीछे जाने से होने वाले एक्सीडेंट्स की संभावना और कम होती है। इससे ड्राइवर अब बेफिक्र होके गाड़ियाँ चला सकते हैं। इस फीचर से कस्टमर के लिए एक्सीडेंट और रिपेयर के खर्च कम हो जाते हैं। ड्राइवर के सही से क्लच एंगेज करने से क्लच और टायर लाइफ ज़्यादा मिलती है, जिससे खर्च कम होते हैं। अपटाइम बढ़ता है, ज़्यादा ट्रिप्स बनती है, प्रोडक्टिविटी बढ़ती है और अधिक आमदनी होती है। कस्टमर्स अब थोड़े कम स्किल्ड और कम एक्सपीरियंस ड्राइवर को भी गाड़ियाँ चलाने के लिए दे सकते हैं। टिपर एप्लीकेशंस में ढलान वाले रास्तों पे गाड़ियाँ बिना फंसे चलेंगी, जिससे अधिक प्रोडक्टिविटी मिलती है और खर्च भी कम होते हैं। साइट सुपरवाइजर्स अब ड्राइवर्स को अलग अलग टिपर्स चलाने के लिए दे सकते हैं। इससे कम ड्राइवर होने की स्थिति में काम किया जा सकता है। लोडर जैसे महँगे इक्विपमेंट का अब सही और बेहतर इस्तेमाल किया जा सकता है। इन सभी वजहों से अधिक आमदनी और ज़्यादा प्रॉफिट होते हैं। तो दोस्तों, इस मॉड्यूल में हमने एचएसए क्या होता है और कैसे काम करता है ये समझा। हमने एचएसए के अलग अलग एप्लीकेशंस में होने वाले बेनिफिट्स को जाना। शुक्रिया।